Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करें क्वेश्चन नंबर फाइव। कर रहा है कि a hollow cylindrical pipe is 21 decimetre long. तो एक hollow cylindrical pipe है जिसका लेंथ दे दिया है, मतलब हाइट दे दिया है 21 डेसीमीटर। तो 21 डेसीमीटर का मतलब हो गया, इसमें 10 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये बदल जाएगा किसमें, 21 सेंटीमीटर में, मतलब सेंटीमीटर बदल जाएगा, टू, टू हंड्रेड टेन सेंटीमीटर हो जाएगा ये, ठीक है। डेसीमीटर और सेंटीमीटर में केवल डिफरेंस 10 का होता है, तो ये इतना हो गया। अब कह रहा है कि its outer and inner diameters are 10 centimetre and 6 centimetre respectively, मतलब कि आउटर डायमीटर दिया हुआ है, मतलब यहाँ से लेकर के यहाँ तक जो लेंथ दिया हुआ है ये वाली, वो दे दिया है 10 सेंटीमीटर, और जो इनर डायमीटर दिया हुआ है 6 सेंटीमीटर दिया हुआ है, मतलब कि ये वाला, ये आपका है कितना, 6 सेंटीमीटर, ठीक है। मतलब रेडियस निकल जाएगा इनर वाला और आउटर वाला, ठीक है। और उसका यूज करके हम निकालते हैं क्या, volume of a hollow cylinder. तो यहाँ पर फाइंड करना है वही, find the, find the volume of the copper used in making the pipe. माने कॉपर जितना यूज हुआ है उसका वॉल्यूम बताइए इस पाइप को बनाने के लिए। ये बताइए कॉपर उतना ही यूज होगा जितना इस सिलेंडर का पाइप होगा, इस, इस सिलेंडर का वॉल्यूम होगा, है कि नहीं। तो चलिए हम यहाँ पर सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पर सारा रेडियस दिया हुआ है, हमको दोबारा फिर लिखने की जरूरत नहीं है। यदि आप एग्जाम में लिखते हैं तो सही रहेगा। आप ऐसे लिख सकते हैं कि गिवन that, given that करके, और आप लिख सकते हैं कि height equal to 21 decimetre, और इसी को बदल देंगे सेंटीमीटर में मिल जाएगा 210 सेंटीमीटर। उसके बाद radius capital R one, capital R one आपका हो जाएगा ten upon five, sorry capital R मानिए, आर वन को क्या मानना, केवल आर मान लीजिए, capital R means outer radius. तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ इसको एक्चुअली आउटर रेडियस, ठीक है। आउटर रेडियस इक्वल टू हो जाएगा capital R is equal to, ten diameter है, टेन अपॉन टू हो जाएगा, मीन्स, uh, 5 सेंटीमीटर। एंड यहाँ पे हो जाएगा inner radius equal to small R equal to हो जाएगा सिक्स अपॉन टू, मतलब हो जाएगा two, two three six, three centimetre. अब यहाँ पर हमें निकालना है volume of the hollow cylinder. So volume of the copper used in making the pipe, in making the pipe, तो पाइप बनाने में जो कॉपर का वॉल्यूम यूज हुआ है वो इक्वल होगा volume of, volume of the hollow cylinder, जितना उसका Volume होगा उतना ही तो कॉपर यूज करेंगे। और इसका फॉर्मूला क्या होता है, pi capital R square minus small R square in bracket close into H. ये कैसे बनता है समझिएगा। यदि हम क्या करें, इस Cylinder का एक्सटीरियर Volume निकाल लें, capital pi, pi capital R square H, और एक्सटीरियर Volume में से माइनस कर दें interior volume, means pi R square pi small R square H, और इन दोनों में से इनका डिफरेंस निकालेंगे तो क्या आएगा, केवल बीच का जो ये वाला पार्ट है, जो इंटीरियर Volume है, केवल वही निकल जाएगा, मतलब जो Volume है वो निकल जाएगा एक्चुअली इस hollow cylinder का। और यहाँ से हम पाई एच कॉमन ले सकते हैं और capital R square minus small R square ले सकते हैं, या फिर इसी बात को हम ले सकते हैं pi capital R square minus small R square into H. तो यही मैंने लिख दिया यहाँ पर और उसको सॉल्व कर लेते हैं। तो पाई की वैल्यू है आपका twenty two by seven into, देखिए यहाँ पर सॉल्व करने के लिए थोड़ा सिंपल तरीका ये है कि इसको ब्रेक करके कर लेते हैं, लेकिन यहाँ पर देखिए छोटा नंबर दिया हुआ है फाइव और थ्री दिया हुआ है। छोटा नंबर यदि देगा तो आप इसको ब्रेक मत करिएगा। यदि बड़ा नंबर ये दे दिया, जैसे मान लीजिए दे दिया फोर्टी थ्री और ये दे दिया सिक्सटी थ्री, तो क्या करना पड़ेगा आपको, ये जो R square minus small R square दिया है ना, इसको आप ब्रेक कर दीजिएगा ऐसे करके, capital R minus small R और capital R plus small R, ऐसे करके ब्रेक करेंगे ना तो सिंपल तरीके से सॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए इसको हम ब्रेक नहीं करेंगे क्योंकि ये छोटा छोटा नंबर है तो आराम से स्क्वायर कर सकते हैं इसका। फाइव स्क्वायर माइनस ये हो जाएगा three square into H, H कितना दिया है टू हंड्रेड टेन सेंटीमीटर। आपको ये ध्यान देना पड़ेगा कि सारे जो यूनिट्स यूज हुए हैं आउटर रेडियस के लिए, इनर रेडियस के लिए और हाइट के लिए, वो तीनों के तीनों जो है सेंटीमीटर में सेम यूनिट में होना चाहिए। अब इतना हो गया, सेवन से कटा लेते हैं, सेवन से सेवन और ये कट जाएगा सेवन थ्री या ट्वेंटी वन, थर्टी हो गया ये। यहाँ पर बचा ट्वेंटी टू मल्टीप्लाइड बाई, यहाँ पे क्या आ जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा twenty five minus three three nine multiplied by ये हो जाएगा थर्टी। अब ये आ जाएगा twenty two multiplied by twenty five minus nine कितना होगा सिक्सटीन इंटू थर्टी। अब यहाँ पे सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट हो जाएगा, तो फोर्टी एट में मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी टू से, तो एट टू जा सिक्सटीन का सिक्स, वन कैरी ओवर, ऐसे मल्टीप्लाई करिए क्रॉस मल्टीप्लाई, तो फोर टू जा एट, एट टू जा sixteen, sixteen and eight twenty four, twenty four और वन ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव का फाइव टू कैरी ओवर, और यहाँ से ऐसे मल्टीप्लाई करिए फोर टू जा एट और एट और टू कितना हो जाएगा ten, means one thousand fifty six, और ये जीरो एक यहाँ पर है ही, तो मिल जाएगा आपको वन थाउजेंड फिफ्टी, मतलब ten thousand fifty, ten, ten thousand five hundred sixty, ठीक है, सेंटीमीटर क्यूब, क्योंकि सारे यूनिट्स हमने सेंटीमीटर में लिखा है तो सेंटीमीटर क्यूब होगा इसका Volume का यूनिट। यहाँ पर आ गया ये आपका required volume of the copper जो यूज होगा इस पाइप को बनाने के लिए। Okay, and this is your answer. Thank you so much for watching, bye.